नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का quality and fact for UPSC and NET के मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा decline ऑफ political theory यानी राजनीतिक सिद्धांत का पतन। आखिर ये क्या बहस है, क्यों राजनीति शास्त्र में ये बहस आई कि राजनीतिक सिद्धांत का पतन हो गया है, और इसमें हम डिटेल से चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से थिंकर है जो राजनीतिक सिद्धांत के पतन की बात करते हैं, और दूसरी तरफ हम चर्चा करेंगे कौन-कौन से थिंकर है जिन्होंने यह मान्यता नहीं मानी कि राजनीतिक सिद्धांत का पतन हो गया है। या हम इसे कह सकते हैं, एक तरफ है जो राजनीतिक सिद्धांत के पतन की बात कर रहे थे और दूसरी तरफ है जो राजनीतिक सिद्धांत के उत्थान की बात कर रहे थे। दोनों को डिटेल में समझते हैं।
फ्रेंड्स, 1950 के बाद यह बहस उत्पन्न हो गई कि राजनीतिक सिद्धांत का पतन हो रहा है। अब कोई भी ऐसा राजनीतिक चिंतक नहीं रहा जिसने कि बहुत अच्छा काम किया हो राजनीति के लिए, और यहीं से ये बहस शुरू होती है। इसको आगे हम डिटेल में समझते हैं।
दोस्तों, सबसे पहले ये जानना पड़ेगा कि आखिर ये बहस शुरू क्यों हुई, कौन इसके पीछे मुख्य चिंतक रहे। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, डेविड ईस्टन Behaviouralism व्यवहारवाद के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रवक्ता है, और आपको व्यवहारवाद का भी पता होगा कि व्यवहारवाद की मूल मान्यता क्या है। मैं व्यवहारवाद पे पहले लेक्चर बना चुका हूँ, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देख ले, क्योंकि आपको उससे एक आइडिया लग जाएगा कि व्यवहारवाद क्या है और इसकी मेन अजम्पशन क्या है। हाँ, तो मैं बात कर रहा था, डेविड ईस्टन ने उन्नीस सौ तिरपन में एक बुक लिखी थी। ये बुक थी the political system an inquiry into the state of political science, और इस बुक में उन्होंने राजनीतिक सिद्धांत को व्यवहारवादी बनाने की कोशिश की। उनका मुख्य तर्क क्या था कि जो आपका ट्रेडिशनल जो आपकी थिंकिंग है, जो आपके ट्रेडिशनल जो आपका पॉलिटिकल थिंकिंग, थिंकिंग है, वो कोरे चिंतन मनन पे आधारित है। मतलब उसके पीछे कोई फैक्ट नहीं है, वो सिर्फ काल्पनिक टाइप की है। फैक्ट कहाँ से आएगा? जब आप उसको साइंटिफिक बनाओगे, व्यवहारवादी बनाओगे। अर्थात हम कह सकते हैं decline ऑफ political theory व्यवहारवाद के जन्म से शुरू होती है।
आगे डेविड ईस्टन इसमें कहते हैं कि जो आपकी क्लासिकल थ्योरी थी उसकी अब कोई प्रासंगिकता नहीं रह गई है। उन्होंने कहा कि मार्क्स और जे एस मिल के बाद कोई दार्शनिक ऐसा पैदा नहीं हुआ है जिसने कि बहुत ज़्यादा योगदान दिया हो राजनीति में, ठीक है। और इस बहस के कारण, ये जो डेविड ईस्टन ने शुरू की थी, इस बहस के कारण राजनीतिक विद्वान दो खेमों में बट गए थे उन्नीस सौ तिरपन के बाद। एक था जो राजनीतिक सिद्धांत के पतन की बात कर रहे थे, जो कह रहे थे कि राजनीतिक सिद्धांत की अब कोई प्रासंगिकता नहीं रह गई है, राजनीतिक सिद्धांत का पतन हो गया है, क्योंकि अब कोई भी थिंकर ऐसा उत्पन्न नहीं हो रहा है या कोई भी थ्योरी ऐसी नहीं दे पा रहा है जो कि समाज के लिए लाभदायक हो, ठीक है। और दूसरी तरफ थे राजनीतिक सिद्धांत के उत्थान से संबंधित विचारक, जो कहीं ना कहीं कहते थे कि राजनीतिक सिद्धांत का पतन अभी नहीं हुआ है, राजनीतिक राजनीतिक सिद्धांत में बहुत सारे ऐसे तथ्य हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसे हमें अभी ढूंढना है, अभी इसका खात्मा नहीं हुआ है। दोस्तों, यहाँ मैं आपको बता दूँ कि आपने इसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। सीबीएसई नेट के जो आपने प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देखे होंगे उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं और मैक्सिमम टाइम इस चैप्टर से क्वेश्चन आता ही है। हर साल मैंने देखा है कि यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन पड़ा ही है। जैसे आ, 2015 में क्वेश्चन पड़ा था कि राजनीतिक सिद्धांत के पतन से कौन संबंधित नहीं है, उसमें चार ऑप्शन दिए थे, उसमें से तीन संबंधित थे, एक नहीं था। वैसे ही 2014 में भी क्वेश्चन आया था कि राजनीतिक सिद्धांत के उत्थान से कौन संबंधित है। तो ये इसी टाइप के क्वेश्चन आएँगे, तो आपको कम से कम इतना तो पता होना ही चाहिए कि कौन सा थिंकर राजनीतिक सिद्धांत के पतन से संबंधित है और कौन सा राजनीतिक सिद्धांत के उत्थान से। सबसे पहले मैं बात करूँगा राजनीतिक सिद्धांत के पतन से संबंधित विद्वानों की। इसमें सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण चिंतक है डेविड ईस्टन, ठीक है। इन्होंने ही सबसे पहले उन्नीस सौ तिरपन में अपनी बुक लिखी थी, the political system and inquiry into the state of political system, ठीक है। और इन्होंने कारण क्या बताया, अब ये कारण बहुत ज़रूरी है क्योंकि कारण मैच करने के लिए कई बार आ चुके हैं कि ये कारण राजनीतिक सिद्धांत के पतन के बारे में किसने दिया है। तो आपको कारण भी याद रखने हैं और थिंकर भी याद रखने हैं। डेविड ईस्टन ने कारण बताया इतिहासवाद और मूल्यों के कारण पतन हुआ है। ठीक है, इन्होंने बोला जो इतिहासवाद था डनिंग, सेवाइन और लिंडसे का, जो हिस्ट्री के ऊपर बहुत ज़्यादा इन्होंने फोकस किया था, बहुत ज़्यादा इन्होंने हिस्ट्री को महत्व दिया था डनिंग, सेवाइन और लिंडसे ने, इनके कारण राजनीतिक सिद्धांत का पतन हुआ, डेविड ईस्टन कहते हैं। उसके बाद अगला इन्होंने कारण बताया नैतिक सापेक्षवाद। अब नैतिक सापेक्षवाद क्या है? जो आपका प्रत्यक्षवाद, पॉजिटिविज्म, ऑगस्ट काम्टे का जो पॉजिटिविज्म था, इसको भी इन्होंने कारण बताया। अब ये बात आपने ध्यान रखना, डेविड ईस्टन ने राजनीतिक सिद्धांत के पतन के ये दो कारण बताए हैं, सिर्फ सिर्फ यही दो कारण हैं। पहला मैंने बताया हिस्टोरिसिज्म, हिस्टोरिसिज्म में है डनिंग, सेवाइन और लिंडसे, और सेकंड कारण है आपका पॉजिटिविज्म, पॉजिटिविज्म में कॉम्टे और वेबर का पॉजिटिविज्म, ये दोनों इन्होंने पतन के कारण बताए हैं। दोस्तों डेविड ईस्टन के बाद सेकंड इसमें चिंतक है अल्फ्रेड कॉबन। यहाँ पे आप एक बात नोट कर लीजिए, भले ही डेविड ईस्टन इसके महत्वपूर्ण चिंतक रहे हो, लेकिन अल्फ्रेड कॉबन पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने राजनीतिक सिद्धांत के पतन की बात सबसे पहले की थी। He is the first thinker जिसने की बात की थी पॉलिटिकल थ्योरी के Decline की। दोस्तों अब अल्फ्रेड कॉबन के पॉइंट आप नोट्स नोट कर लीजिए कि इन्होंने क्या पॉइंट दिए थे राजनीतिक सिद्धांत के पतन के। इन्होंने भी दो पॉइंट दिए हैं डेविड ईस्टन की तरह। पहला तो इन्होंने बोला कि ना ही कैपिटलिज्म में ना ही कम्युनिज्म में सिद्धांत की जरूरत, इन दोनों में जरूरत नहीं है, क्योंकि इन्होंने बोला कैपिटलिज्म में या तो ब्यूरोक्रेसी राजनीति पे हावी हो जाती है या फिर आपका सैनिक तंत्र। दूसरी तरफ ओलिगार्की में वन पार्टी, जिसे ओलिगार्की ये बोलते हैं, वन पार्टी डोमिनेंस कर जाती है, जैसे कि कम्युनिस्ट पार्टी। अब इन दोनों में पॉलिटिकल थ्योरी का कोई रेलिवेंस ही नहीं है। जहाँ पे वन पार्टी रूल होगा, तानाशाही होगी, वहाँ पे जो मर्जी पॉलिटिकल थ्योरी आप बना लो उसका कोई काम नहीं है, अर्थात अब पॉलिटिकल थ्योरी की ज़रूरत ही नहीं है। तीसरे इसमें चिंतक चिंतक है कार्ल पोपर। कार्ल पोपर ने थ्योरी ऑफ फॉल्सिफिकेशन दी। अब थ्योरी ऑफ फॉल्सिफिकेशन क्या है? इन्होंने क्या कहा, ना ही नेचुरल साइंसेज में ना ही सोशल साइंसेज में ऐसी थ्योरी हम बना सकते हैं जो कि परमानेंट हो, जो कि मतलब जिसका कोई तोड़ ही ना हो। मतलब थ्योरी क्या है? थ्योरी तो फाइनल रिजल्ट होता है ना, कि मतलब उससे उसके बाद उसके ऊपर कोई काम किया ही नहीं जा सकता है।
जैसे एक न्यूटन की थ्योरी है ग्रेविटेशन की। अब थ्योरी थ्योरी है, उसके ऊपर आगे कोई गुंजाइश नहीं है काम की। लेकिन कार्ल पॉपर ने क्या कहा, कोई भी थ्योरी चाहे वो नेचुरल साइंस की हो या फिर सोशल साइंस की, प्योर नहीं हो सकती है। वो थ्योरी तब तक प्योर है, हम तब तक उस थ्योरी को मानते हैं जब तक उसके काउंटर में, उसके विपक्ष में कोई थ्योरी हमारे सामने ना आ जाए। जैसे कि पहले क्या होता था, हम सूरज को क्या मानते थे, भगवान मानते थे, तो वो एक थ्योरी थी, उसको क्या बोलते हैं, डिवाइन थ्योरी, ठीक है। उसके बाद जैसे जैसे वैज्ञानिकों ने शोध किए तो उसे एक स्टार बोला गया कि ये एक स्टार है और ये ब्रह्मांड में घूम रहा है। तो इसमें क्या है, जो पहली थ्योरी थी वो फॉल्सिफिकेशन होगी, उसकी फॉल्सिफिकेशन होगी, वो फॉल्स होगी, उसको अब लोग नहीं मानते कि ये भगवान है, ठीक है, या फिर ऐसा वैसा कुछ है। तो वैसे ही सोशल साइंसेज में जब तक कोई नई थ्योरी नहीं आ जाती तब तक ही पुरानी थ्योरी बनी रहती है। जैसे ही कोई नई थ्योरी आ जाती है पुरानी थ्योरी खत्म हो जाती है। यही थ्योरी ऑफ फॉल्सिफिकेशन है और इसने कहीं ना कहीं पॉलिटिकल थ्योरी को मतलब इसके पतन में योगदान दिया। अगले इसमें थिंकर है सीमोर मार्टिन लिपसेट, ठीक है। इन्होंने बुक लिखी थी पॉलिटिकल मैन, ठीक है। पॉलिटिकल मैन में इन्होंने क्या कहा कि समाज के लिए मूल्य पहले ही निर्धारित किए जा चुके हैं। अब मूल्य क्या है ये, इन्होंने बोला डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी समाज के लिए ऐसा मूल्य है जो पहले ही निर्धारित किया जा चुका है। राजनीति में डेमोक्रेसी से बढ़िया कोई चीज़ हो ही नहीं सकती है। अर्थात अब राजनीतिक सिद्धांत की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मूल्य निर्धारित किए जा चुके हैं। अर्थात इन्होंने भी कहीं ना कहीं राजनीतिक सिद्धांत के पतन की बात की है। दोस्तों ये थे आपके मेन जो छह पॉलिटिकल थिंकर जो कि राजनीतिक सिद्धांत के decline से जुड़े हैं। अब हम बात करते हैं राजनीतिक सिद्धांत से जुड़े हुए, राजनीतिक सिद्धांत के उत्थान, रिसर्जेंस से या रिवाइवल से जुड़े हुए थिंकर। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि राजनीतिक सिद्धांत का सॉरी राजनीतिक शास्त्र का एक ऐसा खेमा था जिसने राजनीतिक सिद्धांत के पतन को बिल्कुल ही नकार दिया और इन्होंने इसके उत्थान के लिए प्रयास शुरू कर दिए।
राजनीतिक सिद्धांत के उत्थान में जो चिंतक है वो इस प्रकार है, आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो। सबसे पहले दांते जर्मिनो, इन्होंने अभी जो मैंने आपको बताया, इन्होंने बुक लिखी है Beyond Ideology the Revival of Political Theory, ठीक है। उसके बाद जॉन रॉल्स, जॉन रॉल बहुत ही महत्वपूर्ण थिंकर है। इन्होंने अ थ्योरी ऑफ जस्टिस 1971 में लिखी है और जॉन रॉल्स पहले ऐसे व्यक्ति है बीसवीं शताब्दी के जिन्होंने प्लेटो के बाद, प्लेटो तीन सौ, चार सौ बिफोर क्राइस्ट हुए हैं, उसके बाद लगभग बाईस तेईस सौ साल के बाद थ्योरी ऑफ जस्टिस की बात की है और अपने सिद्धांत के लिए जस्टिस को आधार बनाया है और इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया है। उसके बाद है थर्ड माइकल ऑक्शॉट, अगले हैं हन्ना आरेंट, नेक्स्ट है जोविनॉल, नेक्स्ट है लियो स्ट्रोस, नेक्स्ट शेल्डन वॉलिन तथा थॉमस एस कुन। अब मैं आपको इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा संक्षिप्त में बताऊंगा, आप लोग चाहे, चाहे तो इसको वीडियो को पॉज करके नोट भी कर सकते हैं। सबसे पहले थिंकर लियो स्ट्रोस। लियो स्ट्रोस ने क्या है, उन्नीस सौ बासठ में एक लेख लिखा और उसमें व्यवहारवादियों के वैल्यू फ्री जो उनका एक कॉन्सेप्ट था कि राजनीति को वैल्यू फ्री बनाना है, राजनीति शास्त्र को राजनीतिक दर्शन से बिल्कुल ही अलग कर देना है। अब ये बात आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्योंकि जो व्यवहारवादी थे वो पॉलिटिकल थ्योरी को महत्व देते हैं, पॉलिटिकल फिलोसफी को नहीं देते हैं। फिलोसफी क्या है? फिलोसफी जैसे कि प्लेटो ने दी है, एरिस्टोटल ने दी है या फिर ऑगस्टाइन ने दी है, वो क्या है? फिलोसफी। क्योंकि उसके पीछे रीजन कम है, तर्क कम है उसके पीछे, लेकिन फिलोसफी ज़्यादा है, दर्शन ज़्यादा है। तो व्यवहारवादियों ने फिलोसफी को बिल्कुल भी महत्व नहीं दिया था, उन्होंने सिर्फ थ्योरी को, फैक्ट को महत्व दिया था। इसी कारण आपके लियो स्ट्रॉस ने उन्नीस सौ बासठ में एक लेख लिखा और व्यवहारवादियों के वैल्यू फ्री कॉन्सेप्ट पर आक्रमण किया और उन्होंने कहा कि जितनी पॉलिटिकल थ्योरी इंपॉर्टेंट है उतनी ही फिलॉसफी भी जरूरी है, क्योंकि राजनीति शास्त्र प्योर साइंस बन ही नहीं सकता है, क्योंकि ह्यूमन नेचर क्या है, डायनामिक, ठीक है।
हम, हमारे लिए प्लेटो की थ्योरी भी उतनी ही ज़रूरी है। आज भले ही बाईस तेईस सौ साल हो चुके हैं, लेकिन पॉलिटिकल थ्योरी जो प्लेटो ने दी थी आज भी वो हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि कुछ देश ऐसे हैं जहाँ पे वो आज भी सूट करती है। ठीक है, नेक्स्ट आप देख लीजिए हर्बर्ट मार्क्यूजे। हर्बर्ट जो हर्बर्ट मार्क्यूजे थे, इन्होंने वन डायमेंशनल मैन एक बुक लिखी है, जिसमें इन्होंने बात की है कि औद्योगिकीकरण के कारण व्यक्ति क्या है, इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण व्यक्ति क्या है, वन डायमेंशनल हो गया है। ठीक है, वर्कर क्या हो गए, मशीनें बना दी है वर्कर की। वर्कर को बस एक ही कमांड दी जा रही है, एक ही तरफ उसको धकेला जा रहा है कि काम काम काम, बस तुम काम करो, उत्पादन करो, उत्पादन करो, एक ही डायमेंशन बना दिया है। हालाँकि वर्कर के और भी डायमेंशन है, सामाजिक भी उसके डायमेंशन है, सोशल डायमेंशन है, ठीक है, उसका घर भी है, परिवार भी है, लेकिन उसको सोचने ही दिया, सोचने ही नहीं दिया जा रहा है प्रोडक्शन से ज़्यादा। और दूसरी तरफ पूंजीपति, पूंजीपति भी वन डायमेंशनल हो गए हैं। वन डायमेंशनल कैसे हो गए? उनको बस पैसे से ही मतलब है, पूंजी से ही मतलब है, कैसे हम उत्पादन को बढ़ाएँ, कैसे हम ज़्यादा पैसे कमाएँ। मतलब इंसान वन डायमेंशनल हो गया है और सोसाइटी से कट गया है। तो इस जो ये जो इन्होंने थ्योरी दी या इन्होंने जो ये बात की, इससे भी कहीं ना कहीं एक आशा जगी कि अभी भी राजनीतिक सिद्धांत में बहुत कुछ करने के लिए बचा है, अभी हमारे मूल्य पूरी तरीके से निर्धारित नहीं किए गए हैं। नेक्स्ट इसमें हमारे बर्लिन, बर्लिन के बारे में आपको पता होगा, इन्होंने टू कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी दी है। ठीक है, इन्होंने बुक लिखी है टू कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी। और बर्लिन के बारे में पिछले तीन साल से मैं देख रहा हूँ, हर साल क्वेश्चन आता है, तो आपने बर्लिन को इतना लाइटली नहीं लेना है, इसको अच्छे से पढ़ लेना है आपने। बर्लिन क्या है? आपके नियो लिबरलिस्ट थिंकर है। नियो लिबरलिस्ट समझते हैं आपके जो बाजारवादी प्रणाली को महत्व देते हैं। तो बर्लिन ने क्या है, negative liberty, two concept of liberty है, तो उसमें इन्होंने नेगेटिव लिबर्टी को बहुत ज़्यादा महत्व दिया है। ठीक है, इन्होंने बोला है कि कुछ व्यक्तियों के स्वतंत्र रहने से अच्छा, सॉरी, कि सभी व्यक्तियों के थोड़े-थोड़े स्वतंत्र रहने से अच्छा है कि कुछ लोगों को पूरी स्वतंत्रता दी जाए। अर्थात इन्होंने नेगेटिव लिबर्टी की बात की है। और बर्लिन ने जो ट्रेडिशनल पॉलिटिकल थ्योरी थी उसको इसने एकलवादी बताया है। एकलवादी मतलब उसका एक ही पक्ष है, जो ट्रेडिशनल पॉलिटिकल थ्योरी है उसका एक ही पक्ष है और वो है वैल्यू।
जैसे कि प्लेटो की थ्योरी आप देखोगे, उसमें सिर्फ नैतिकता को ही महत्व दिया गया है, वैल्यूज को ही महत्व दिया गया है। तो इन्होंने बात की बर्लिन ने कि इसको एकलवादी से बहुलवादी बनाना पड़ेगा, यानी मूल्यों के साथ साथ तर्क को भी इसमें लाना पड़ेगा। इसमें बहुत सारे और भी डायमेंशन है, उसको भी इसमें लाना पड़ेगा हमें। अगले हमारे थिंकर है शेल्डन एस वॉलिन। ये थिंकर आप रट लो, जैसे मर्जी इनको याद कर लो, इनकी किताबें भी आपको याद करनी पड़ेगी क्योंकि यही थिंकर आते हैं। आजकल नेट में थॉमस हॉब्स, लॉक, रूसो ये नहीं पूछे जाते हैं, आप एनालाइज कर लेना प्रीवियस क्वेश्चन पेपर, ठीक है। शेल्डन एस वॉलिन ने एक बुक लिखी पॉलिटिक्स एंड विजन, ये 1960 में लिखी थी इन्होंने बुक। और इसमें इन्होंने क्या बात की कि जो ट्रेडिशनल पॉलिटिकल थ्योरी है, ठीक है, जो ट्रेडिशनल political theory है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसकी अवहेलना हम नहीं कर सकते हैं। जैसा कि मैंने अभी बोला कि ह्यूमन जो बिहेवियर है, ह्यूमन जो नेचर है वो क्या है, डायनामिक है। कहीं-कहीं इंसान मतलब परंपरागत तरीके से चलता है, कहीं मॉडर्न तरीके से चलता है। सोसाइटी ना तो पूरी तरीके से मॉडर्न है ना ही ट्रेडिशन है, कहीं पे वो बीच की स्थिति में भी अभी है। इसलिए हमें प्लेटो भी हमारे लिए उतना ही ज़रूरी है, फिलोसफी भी हमारे लिए उतनी ही ज़रूरी है जितनी की थ्योरी। अगले इसमें थिंकर हुए हैं Thomas S Kuhn. Thomas S Kuhn, इन्होंने बुक लिखी the structure of scientific revolution. ये उन्नीस सौ बासठ में इनकी बुक आई थी और इसमें इन्होंने बिहेवियरलिज्म, व्यवहारवाद की कड़ी आलोचना की थी। उसके बाद जॉन रॉल्स मैं आपको बता चुका हूं, थ्योरी ऑफ जस्टिस 1971। उसके बाद डेविड ईस्टन। अब यहाँ पे देखो आप, सबसे पहला जो मैंने थिंकर बताया था पतन में, वो थे डेविड ईस्टन। डेविड ईस्टन ने बात की थी पतन की। लेकिन उन्नीस सौ उनहत्तर में आपने पोस्ट बिहेवियरलिज्म का लेक्चर मेरा देखा होगा तो आपको यहाँ पे याद आएगा कि उन्नीस सौ उनहत्तर में इन्होंने एक भाषण दिया था जिसमें इन्होंने बोला था कि व्यवहारवाद राजनीति को समझने के लिए उपयुक्त नहीं है, ठीक है। तो इन्होंने उत्तर व्यवहारवाद की वकालत करना शुरू कर दी थी उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद। तो कहीं ना कहीं इन्होंने भी राजनीतिक सिद्धांत के उत्थान में अपना योगदान दिया है।
दोस्तों, अब बात कर लेते हैं state of political theory today कि आज राजनीतिक सिद्धांत की क्या स्थिति है, क्या वो पतन की ओर जा रहा है या फिर उत्थान की ओर जा रहा है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं 1970 के बाद ये बहस कहीं ना कहीं ढीली पड़ गई कि राजनीतिक सिद्धांत का पतन हो रहा है, अर्थात राजनीतिक सिद्धांत 1970 के बाद उत्थान की ओर जाने लगा। उसके तीन मुख्य कारण हैं। सबसे पहला तो 1970 में उत्तर व्यवहारवाद, पोस्ट बिहेवियरलिज्म रेवोल्यूशन आता है, ठीक है। दूसरा आपका उत्तर आधुनिकतावाद, पोस्ट मॉडर्निज्म की थ्योरी की भी शुरुआत हो जाती है। और तीसरा कारण है रिसेंट में जो अभी आया है, पोस्ट ट्रुथ का कारण। पोस्ट ट्रुथ को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं, हो सकता है आपके लिए ये शब्द नया हो। दोस्तों, होता क्या है, 2014 में ब्रेग्जिट की मांग उठती है। हालांकि लोगों ने उम्मीद नहीं की थी कि ब्रिटेन ब्रेग्जिट के समर्थन में, ब्रिटेन के लोग ब्रेग्जिट के समर्थन में वोट करेंगे, लेकिन फिर भी ब्रेग्जिट हो गया, ठीक है। उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप, जो कि माना जा रहा था कि किसी भी कीमत पे अमेरिका में इलेक्शन नहीं जीत सकते हैं, और हिलेरी क्लिंटन को जितने भी प्री पोल सर्वे थे या पोस्ट पोल सर्वे थे उसमें ये दर्शाया गया कि हिलेरी क्लिंटन ही जीतेंगी, लेकिन हुआ क्या, उसका उल्टा, डोनाल्ड ट्रंप जीत गए। अर्थात अब लोग ट्रुथ, सत्य के बारे में नहीं सोच रहे हैं, ठीक है, सत्य को वो नहीं समझ रहे हैं लोग, सत्य को वो नहीं सुनना चाहते हैं। जो व्यक्ति चिकनी चुपड़ी बातें करेंगे, ठीक है, जैसे कि नरेंद्र मोदी ने कुछ वादे किए थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कुछ वादे किए थे 2014 में अच्छे दिन लाने के लिए, महंगाई कम करने के लिए, या फिर रोजगार देने के लिए, या फिर 15 लाख आपके अकाउंट में आएंगे, इस टाइप की कुछ चिकनी चुपड़ी बातें की थी, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा कैंपेन तैयार हुआ इंडिया में और बीजेपी पूर्ण बहुमत से उन्नीस सौ नब्बे के बाद सत्ता में आई, ठीक है। उसी तरह डोनाल्ड ट्रंप ने भी कुछ वादे किए थे, चिकनी चुपड़ी बातें की थी कि आतंकवाद खत्म हो जाएगा, जो मुस्लिम कंट्रीज अमेरिका में आके बस गई है और मतलब आपका रोज़गार छीना गया है विदेशियों के द्वारा अमेरिका के लोगों का, इस टाइप की उन्होंने बातें की थी। तो इसमें ट्रैप में फंस गए लोग और उसकी वजह से
डोनाल्ड ट्रंप सत्ता में आ गए। यही है पोस्ट ट्रुथ। I hope आप लोगों को ये अच्छे से समझ आया होगा।
दोस्तों, ये सारा था आपका स्टेट ऑफ political theory या Decline और resurgence of political theory. I hope आप लोगों को ये लेक्चर समझ आया होगा। अगर आप लोगों को मेरा ये लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching.